किसान भाइयों, नमस्कार, राम राम। दोस्तों, बहुत से किसान भाई कमेंट करके ये पूछ रहे थे कि जो swaraj का 855 है, 14 के टायरों वाला और 16 के टायरों वाला, क्या इनमें h.p का कोई diffrance है? वहीं कुछ किसान भाई कमेंट करके ये कह रहे थे कि जो 14 के टायरों में आता है swaraj 855 वो बावन h.p का है और जो 16 के टायरों में आता है वो आपको 55 से सत्तावन h.p कैटेगरी का ट्रैक्टर बता रहे हैं उसको। तो आज यही डाउट क्लियर करने के लिए मैं ये वीडियो बनाने जा रहा हूँ। तो मैं पहले आपको ट्रैक्टर दिखा दूँ। देखिए, ये भी swaraj 855 5 star है जी, और ये जो दूसरा ट्रैक्टर है ये भी 855 5 star है जी। दोस्तों, दोनों सेम h.p के ट्रैक्टर हैं ये, और कैसे हैं, बस इनके अंदर आपको सिर्फ एक diffrance मिलेगा। वो इसलिए मिलेगा क्योंकि कुछ किसान भाई जो हैं बड़ी फसल करते हैं, खेती करते हैं, जैसे गन्ना, गेहूं, धान, मक्का, और कुछ किसान भाई जो हैं सब्जी, आलू वगैरह की छोटी खेती करते हैं, जिसमें ट्रैक्टर को जो है छोटे टायर ज़्यादा कामयाब होते हैं। तो उसको उनको क्या होता है कि बड़े टायर फिर चेंज करने पड़ते हैं। इसके अलावा इनमें कोई भी diffrance नहीं है। मैं आपको h.p दिखा दूं दोनों ट्रैक्टरों की। ये देखिए, इस ट्रैक्टर का जो h.p पावर दी गई है तैंतीस दशमलव आठ किलो वाट की h.p दी गई है। इसका जो एसएफसी दिया गया है वो आपको मिलेगा दो सौ पैंसठ का जी। वहीं जो इसकी ट्रैक्टर की मैन्युफैक्चरिंग है वो अक्टूबर 2021 की है, 5 star है जी, ये आप देख सकते हो। अब इसके अंदर आपको कोई बदलाव नहीं मिलेगा जी, सिर्फ एक बदलाव मिलेगा, वो मिलेगा सिर्फ टायरों का। इसके अंदर आपको जो है सोलह नौ अट्ठाईस के टायर मिलेंगे जी, ये आप देख सकते हैं। वहीं ये ट्रैक्टर जो है 5 star 855 है, इसके अंदर आपको मिलेंगे चौदह नौ अट्ठाईस के टायर। ये देख सकते हैं कि एक साइड जो है चौदह के टायरों वाला खड़ा है, एक साइड जो है सोलह के टायरों वाला खड़ा है। <clears throat> इसकी भी मैं आपको h.p दिखा दूं। ये देखिए, तैंतीस दशमलव आठ किलो वाट की इसकी आपको पीटीओ मिलेगी, एसएफसी भी सेम मिलेगा, और इसकी आठ इक्कीस की मैन्युफैक्चरिंग है, चौदह नौ अट्ठाईस के टायर मिलेंगे। ये देख सकते हैं जी किसान भाइयों। इसके अलावा इस ट्रैक्टर में, इन ट्रैक्टर में आपको कोई भी diffrance नहीं मिलेगा जी। सेम जो सोलह के टायरों मिलेगा वही चौदह के टायरों मिलेगा, डिस्ट्रीब्यूटर वही मिलेगा, बोर, स्ट्रोक, h.p, हर चीज़ आपको वही मिलेगी। सिर्फ एक diffrance है, वो है टायरों का। वो इसलिए दिया गया क्योंकि कुछ किसान बड़ी खेती करते हैं, कुछ किसान जो है छोटी खेती करते हैं। इसके सिवा और कोई नहीं है। दूसरा एक होता है कि शौक, कुछ जो किसान भाई है बड़े टायरों में ट्रैक्टर ज़्यादा पसंद करते हैं क्योंकि उसका जो तोरा है वो ज़्यादा हो जाता है और चौदह के टायरों में थोड़ा तोरा कम हो जाता है। इसके अलावा कोई भी इसके अंदर diffrance नहीं है। और उम्मीद करूँगा कि आपको ये diffrance क्लियर हो गया होगा। और वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। नमस्कार।